22 जनवरी को Ayodhya Ram मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। चारों शंकराचार्य ने इसमें भाग लेने से मना कर दिया है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये शंकराचार्य कौन है, उनकी फिलॉसफी क्या है और Adi Shankaracharya कौन थे। Shankaracharya means teacher of the way of Shankara. ये एक रिलीजियस टाइटल है जो यूज किया जाता है हिंदू मठ के हेड्स के द्वारा। ये जो हिंदू मठ्स है वो चार हिंदू मठ्स है, इसको इस्टेब्लिश किए थे Adi Shankaracharya 8th century में। इसके जो हेड हैं वो ये रिलीजियस टाइटल यूज करते हैं। Adi Shankaracharya ने इन मठों की स्थापना की थी नॉलेज का प्रचार प्रसार करने के लिए। एक मठ है द्वारका में जो कि गुजरात में है, दूसरा है जोशी मठ में जो कि उत्तराखंड में है, तीसरा पुरी में है जो कि उड़ीसा में है और चौथा श्रृंगेरी में है जो कि कर्नाटका में है। प्रत्येक मठ जिसको कि संस्कृत में पीठा भी कहा जाता है, उसको एक एक वेद के संरक्षक के रूप में सेवा करने के लिए और वैदिक लिटरेचर को जीवित रखने के लिए कार्यभार सौंपा गया था। गोवर्धन मठ जो कि पुरी में है उसको ऋग्वेदा के संरक्षक के रूप में चुना गया था। द्वारका शारदा पीठम जो कि गुजरात में है उसको सामवेदा का संरक्षक के रूप में चुना गया था। श्रृंगेरी शारदा पीठम को यजुर्वेदा के संरक्षक के रूप में चुना गया था। ज्योतिर्मठ जो कि उत्तराखंड के जोशी मठ में है उसको अथर्ववेद के संरक्षक के रूप में चुना गया था। विजयनगर किंगडम फर्स्ट था जो कि श्रृंगेरी मठ को फोर्टीन सेंचुरी में सपोर्ट किया था। अब हम जानते हैं Adi Shankaracharya के बारे में। Adi Shankara, जिनको Adi Shankaracharya कहा जाता है, वो 8th century के इंडियन वैदिक स्कॉलर थे। उनका जन्म केरला में एक गांव है जिसका नाम कैलेडी है, उस गांव में हुआ था। उनको लॉर्ड शिवा का अवतार भी माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि 16 साल की आयु में ही उन्होंने पूरा वेद का ज्ञान प्राप्त कर लिया था। उन्होंने Advaita Vedanta का प्रचार प्रसार किया जो कि hindu philosophy का non-dualistic स्कूल है। ये जो फिलॉसफी है इसका मतलब है यूनिटी ऑफ आत्मा, आत्मा जिसको कि इंडिविजुअल कॉन्शसनेस कहा जाता है, and Brahman, Brahman means ultimate reality जो हाईएस्ट प्रिंसिपल है यूनिवर्स का, ये दोनों एक ही है। उन्होंने दसनमी संप्रदाय का भी फाउंडेशन किया था जो कि मोनेस्टिक लाइफ के बारे में बात करता है। हालांकि वो एंशियंट हिंदुइज्म में बिलीव करते थे, लेकिन मीमांसा स्कूल ऑफ हिंदुइज्म के निंदक थे, ये इसके खिलाफ थे। मीमांसा स्कूल जो है वो रिचुअल प्रैक्टिसेस पर बेस्ड था। उन्होंने चार मठ की जो स्थापना की थी वो इंडिया के इंडिया के चारों मेन डायरेक्शन में है। साउथ में श्रृंगेरी, वेस्ट में द्वारका, ईस्ट में पुरी और नॉर्थ में बद्रीनाथ। इन चारों डायरेक्शन में इन्होंने मठ की स्थापना की थी। ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने बत्तीस साल की एज में इन्होंने समाधि ले ली थी हिमालय के केदारनाथ में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.